क्या होना? मुँह से बोलना। तुम कौन है इसके? तुम्हारा कौन है ये?
कोई बच्चा दिखाई देता है भीख मांगते हुए, आप उससे बात करते हो तो तुरंत उसके तरफ से कोई ना कोई उसका माया बाप बन करके आ जाता है।
इधर आ।
कि बच्चे से जब जनरली बात करी जाती है, जब उसको दिख जाता है कि कोई कैमरा रिकॉर्डिंग हो रही है मेरी, तो बच्चा कभी अपना मुंह छुपा ले रहा है कपड़े से, कभी कोई छतरी से मुंह छुपा रहा है, कभी कोई अपने दूसरे साथी को सिग्नल दे रहा है कि यहाँ से हट जाओ। मंदिर, मस्जिद, दरगाहों के सामने, कब्रिस्तान, शमशान के सामने खुलेआम बच्चे लोग भीख मांगते हुए नजर आते हैं। कई जगह ये देखने में आता है कि पुलिस वाले खड़े हुए हैं और अपोजिट साइड में बच्चे खड़े रह के भीख मांग रहे हैं। जो पब्लिक इन बच्चों के हाथ में भीख देती है, जो भी घिनौने लोग हैं, अगर सही में ये बच्चों से जो भीख मंगवा रहे हैं, आप उनका भी धंधा बढ़ाने में मदद कर रहे हो बच्चों के हाथ में भीख दे देकर। जो भी ये घिनौने लोग हैं, जो भी ये घिनौनी गैंग चलाते हैं, बच्चा चोरी की जो गैंग चल रही होंगी, ये हमको पूरी शंका है कि बच्चों से जबरन भीख मंगवाई जाती। मैं काजी जिशान सिद्दीकी, जनता फाउंडेशन प्रेसिडेंट। ये जो बच्चों से भीख मंगवाई जाती है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग जो चलता है, जो सड़क पर हर जगह अपने को बच्चे भीख मांगते दिखाई देते हैं, सबसे पहले मैं कहना चाहता हूँ कि इसके खिलाफ हमने मुहिम स्टार्ट करी है। एक जो बच्चा होता है वो किसी भी घर की जान होता है, पूरे घर की। और अगर आप ये सोचो भी, कभी एक गुमान भी लाओ कि आपके घर का वो बच्चा जिसको आप इतने लाड़ चाव से पालते हो, जो आपके घर की जान है, वो खुदा ना खास्ता गलती से चोरी हो जाए, तो एक बच्चे को चोरी करने वाले जो नीच गंदे घिनौने लोग रहते हैं, जो चंद रुपयों के लिए बच्चों को बेच डालते हैं, वो उस नन्हे से बच्चे से चोरी कर लेने के बाद क्या-क्या नहीं करवाते, हाथ पैर कटवा के भीख मंगवाई जाती है। ये कोई नई चीज़ नहीं है। इसके खिलाफ हमने मुहिम स्टार्ट करे हैं। हमारा कहना ये है कि बच्चे काम करना चाइल्ड लेबर भी अनलॉफुल एक्ट है, गैर कानूनी है। भीख मांगना भी अनलॉफुल एक्ट है, गैर कानूनी कार्य है। यदि कोई भी नाबालिग बच्चा किसी भी होटल में, गैरेज में, किसी भी लाइन में काम करता पकड़ा जाता है तो पुलिस वाले तुरंत उस पर कार्रवाई कर देते हैं, अगर शिकायत होती है, उनके नज़र में चीज़ आती है तो। पर यह बहुत ज़्यादा ताज्जुब की बात है कि खुलेआम सड़कों पर, ट्रैफिक में, ट्रैफिक सिग्नल्स पे, पार्क्स में, धार्मिक स्थलों पर, मंदिर, मस्जिद, दरगाहों के सामने, कब्रिस्तान, शमशान के सामने खुलेआम बच्चे लोग भीख मांगते हुए नजर आते हैं। कई जगह ये देखने में आता है कि पुलिस वाले खड़े हुए हैं और अपोजिट साइड में बच्चे खड़े रह के भीख मांग रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा ताज्जुब की बात है। इसके ऊपर से हमने nagpur के जॉइंट सीपी मैडम, जो सह पुलिस आयुक्त है अस्वती दोरजे जी, उनको हमने लिखित मैंने शिकायत किया हमारे जनता फाउंडेशन की टीम के साथ में। तो मैम ने इस गंभीर मुद्दे को गंभीरता से लेते हुए एक बहुत अच्छा उनका ये मेरे को कार्य लगा कि उन्होंने तुरंत nagpur के क्राइम डीसीपी साहब चिन्मय पंडित साहब को तुरंत फ़ोन करके अपने कैबिन में बुलवाया और उनको हमारे सामने उन्होंने निर्देश दिए कि इस मामले को लेकर के आप अपनी स्पेशल टीम्स बनाइए और इस पर तुरंत कार्रवाई शुरू करिए, तुरंत इस पर एक्शन शुरू करिए। ऐसा हमको लग रहा है क्योंकि हम भी इस मुहिम को लेकर के इतने दिनों से रोज़ शहर में दिन रात कभी भी घूमते रहते हैं, तो हमको ऐसा पर्सनली लग रहा है कि कुछ ना कुछ बच्चे अभी कम दिखाई दे रहे हैं। मैं आप लोगों को जनता से भी ये कहना चाहता हूँ, सबसे पहले बात ये बताना चाहता हूँ आपको मैं कि च-, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट है, चालीस हज़ार बच्चे भारत में हर साल गुमशुदा होते हैं, जिसमें से ग्यारह हज़ार बच्चे अनट्रेस्ड रह जाते हैं, मतलब उनका फिर लाइफ भर कुछ पता ही नहीं चल पाता है। बहुत ज़्यादा ताज्जुब की बात है। और आप अगर एक चीज़ पर गौर करो, nagpur शहर के अंदर जो भी जनता है, अगर आप गौर करोगे तो आपको जितने भी बच्चे भीख मांगने वाले दिखाई देंगे, उनकी लैंग्वेज जनरली आप देखिए, उनको किसी की लैंग्वेज आपको लोकल लैंग्वेज nagpur की नहीं लगेगी। या तो कोई कलकत्ता का दिखता है, कोई उड़ीसा का दिखता है, कोई बंगाल का दिखता है, कोई राजस्थान का दिखता है। दूसरी बात ये मैं बोलना चाहता हूँ कि जो पब्लिक इन बच्चों के हाथ में भीख देती है, उनसे मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग भीख देना बंद करो। आप बच्चों को भीख दे करके मोटिवेट कर रहे हो कि तू बहुत अच्छा काम कर रहा है भीख मांग करके, तूने फ्यूचर में भिखारी ही बनना चाहिए। इसके अलावा मैं ये चैलेंज करना चाहता हूँ, जो भी ये घिनौने लोग हैं, जो भी ये घिनौनी गैंग चलाते हैं, बच्चा चोरी की जो गैंग चल रही होंगी, ये हमको पूरी शंका है कि बच्चों से जबरन भीख मंगवाई जाती है। जिस दिन भी मेरे हाथ में इनका कोई सबूत लगेगा तो ये कितने भी बड़े बदमाश रहे, कि डॉन लोग रहे, कि कोई, कोई भी लेवल के लोग रहे, इनसे मेरी लड़ाई खुली आम रहेंगी और खुली लड़ाई रहेंगी। हम लोग कानून को हाथ में नहीं लेते हैं। दूसरी चीज़ मैं ये बोलना चाहता हूँ कि आप देखिए, यदि अगर कोई बच्चा दिखाई देता है भीख मांगते हुए, आप उससे बात करते हो तो तुरंत उसके तरफ से कोई ना कोई उसका माया बाप बन करके आ जाता है। हमने पुलिस से ये भी डिमांड करे, हमारी ये भी मांग है पुलिस से कि ये जो लोग हैं जो उन बच्चों का अपने आप को माँ बाप बताते हैं, उनकी भी सबकी कड़ी जांच होनी चाहिए कि सही में उनके माँ बाप है भी या नहीं। इसके अलावा मेयो हॉस्पिटल, देखिए प्राइवेट हॉस्पिटल्स जाएं जहाँ डिलीवरी होती है, वो उनकी जवाबदारी है प्राइवेट हॉस्पिटल्स की टेक केयर करने की बच्चों की। लेकिन जो ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है, Mayo hospital, Daga hospital, medical hospital, यहाँ पर भी डिलीवरी वार्ड्स के बाहर में सिक्योरिटी बढ़ाने की मांग हमने प्रशासन से की है। इसके अलावा ये मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यदि आपको ऐसा कहीं शक लगता है कि भैया ये बच्चा चोरी करने वाला व्यक्ति है या ये जो बच्चा है ये चोरी करके लाया हुआ है, ज़बरदस्ती लाया हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपको अगर डर लगता है कि आप वो लोगों के सामने कुछ खतरनाक लोग हैं, आप खुल के सामने नहीं आ सकते, तो हमसे कांटेक्ट करें, हमको आप बताइए। ये हमारे पेज का इसमें नाम वीडियो के नीचे में दिया हुआ है।
पुलिस के बड़े अधिकारियों से आप कांटेक्ट करें। यदि आपको ऐसा लगता है कि छोटे अधिकारी कोई ना कोई लोगों से मिले हुए हैं, क्योंकि खुलेआम पुलिस के सामने ये भीख मांगी जाती है बच्चों द्वारा, तो आप पुलिस के बड़े अधिकारियों से भी संपर्क कर सकते हैं या हमसे संपर्क करिए आप, उसमें हम खुलेआम आगे आकर के लड़ाई लड़ेंगे। ये जो बच्चों के साथ में बड़े लोग रहते हैं, इनकी कोई आइडेंटिटी का किसी को पता नहीं रहता है। कोई क्रिमिनल माइंडसेट का आदमी अगर ऐसे बहरूपियों को, ऐसे अनजान व्यक्तियों को किसी का मर्डर करने, किसी का कुछ उल्टा सीधा एक्सीडेंट करने, आड़ा टेढ़ा कुछ काम करने यूज़ कर ले और वो ऐसी घटना को अंजाम दे करके गायब हो जाए, तो उसके बारे में तो प्रशासन को कभी पता ही नहीं लग पाएगा। इसके अलावा हम जो मुहिम चलाते हैं, हम घूमते हुए कुछ विजुअल्स आपको वीडियो में दिखाई देंगे, आप इसमें भी देख सकते हैं कि बच्चे से जब जनरली बात करी जाती है, जब उसको दिख जाता है कि कोई कैमरा रिकॉर्डिंग हो रही है मेरी, तो बच्चा कभी अपना मुंह छुपा ले रहा है कपड़े से, कभी कोई छतरी से मुंह छुपा रहा है, कभी कोई अपने दूसरे साथी को सिग्नल दे रहा है कि यहाँ से हट जाओ। ये सोचने की बात है कि अगर यदि सही में कोई बच्चा है, छोटा सा भीख मांगने वाला बच्चा अगर जनरली खुद की मर्जी से मांग रहा है, तो क्या सही में उस बच्चे को इतनी अकल रहेंगी हर किसी को वो भी कि भैया ये कैमरा दिख रहा है, मेरे को यहाँ से छुप जाना है। आप ये किसमें देख सकते हैं कि अगर एक बच्चे से बात किया जा रहा है तो तुरंत एक लेडी आके अपने आप को दूसरे बच्चे की माँ बताती है। तो ऐसे लोगों की जांच होना चाहिए। हमारी ये मुहिम अभी लगातार शुरू रहेंगी। हमारे को nagpur को इस गंदी चीज़ से मुक्त करना है। दूसरी चीज़, जनता को ये भी मैं दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपील कर रहा हूँ कि आप बच्चों को भीख देना बंद करिए। जो भी घिनौने लोग हैं, अगर सही में ये बच्चों से जो भीख मंगवा रहे हैं, आप उनका भी धंधा बढ़ाने में मदद कर रहे हो बच्चों के हाथ में भीख दे देकर। इतना ही बात मैं अपनी बोलकर ख़त्म करूँगा कि ऐसी कोई भी चीज़ घटना आपके सामने आती है तो हमको बताइए। जय हिंद, जय भारत, जय maharashtra.